हेलो अब्रीवान वेलकम तो हीडोल्स होमस्पन तेल्स आज हम बनाएंगे कौन कापसिकम मसाला और इसे बनाने के लिए ये रहे हमारे इंक्रीडियन्स सबसे पहले एक ब्लेंडर जार में हम लेलेंगे जॉंप्ट टोमेटोस साथी अन्यन्स ग्रीन चिली इंजर कुछ कैश्यूज ले लेंगे अब इसमें थोड़ा पानी एड करेंगे और हमें टोमेटो ओन्यन की एक फाइन पेस्ट रेडी कर लेनी है तो यह रहे हमारी पेस्ट रेडी है अब एक पैन में हम ले लेंगे अराउंड टू टी स्पून घी आप ओल भी ले सकते हैं लेकिन घी में सौदे किये हुए कॉन और कैपसिकम का टेस्ट ज्यादा अच्छा लगता है तो सबसे पहले हमने इसमें डाल दिये कैपसिकम और इसके साथ ही बॉइल कॉन अब इन दोनों को हमें थोड़ी देर तक सौटे करना है अराउंड थ्री फोर मिनित तक हमें ओवर कुक नहीं करना है कैपसिकम और कॉन को तो मीडियम फ्लेम पर सौटे करते जाएंगे इसे हम बीच बीच में चला लेंगे इसमें हम डालेंगे थोड़ा सॉल्ट और सीजनिंग और गैस ओफ करके इसे हम साइट पर रख देंगे अब इक दूसरे पैन में हम ले लेंगे ओल जैसे ओल गरम होता है इसमें डालेंगे जीरा जीरा स्प्लेटर होने के बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर धन्या जीरा पाउडर थोड़ा गरम मसाला और फो फाइज सेकंड्स तक मसाले हमें कुक कर लेने हैं फिर इसमें हम डालेंगे टोमेटो ओनियन की प्योरी मसाले और प्योरे को हमें एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस प्योरे को हमें मीडियूम फ्लेम पर कुक कर लेना है इसमें डालेंगे और इस प्योरे को नियुक कर लेंगे तब देखिए और और फोर फाइज मिनिट्स के बाद प्योरी को हो चुकी है इसमें थोड़ा सा पानी डालके अम ग्रेवी की कंसिस्टेंसे अजस्ट कर लेंगे और इसमें डाल देंगे साथे किये हुए कॉनन कैपसिकम दोनों को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम सिमर होने देंगे और तू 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 त्री मिनिट्स तो अल्मोस्ट रेडी है हमारी ग्रेवी इसमें आप चाहे तो इस स्टेज पर ग्रेट पनीर भी डाल सकते हैं लास्टली मैंने डाले हैं कोरियंडर लीव्स यानि धनिया पते तो अब ये रेडी है तो मैं इसे सर्फ कर देती हूँ अब इसे गार्निश करेंगे ग्रेट चीज के साथ चीज का फ्लेवर कॉन और कैपसिकम के साथ बहुत अच्छा आता है and finally some coriander leaves for more interesting recipes subscribe to my channel